बंदरा परखंड के हथा पंचाइच छेतर से एक वरी खबर सामने आ रही है जहां बागमाती नदी के जलस्तर में उफान के बाद हथा से समस्तिफूर एवम दर्भंगा जाने वाली मुखपत मलाह टोली के निकट करीब 25-30 फिट में तूट गया है जिसके बाद से यहां दर बंदरा पूल मना हुआ था किस नदे का यह पानी है बागमती नदे का है नाला बन गया वहां बागमती से था यूड गया अध्यूब बढ़ति ही देख पार उत्तर रहा से ओवब लएड बने के कि इस इतना वाद चला है थे पानी को से लएड यूद गया डूमा दिया यह तूट अस्तल हाथा पंचाज छेत्र का बताया जा रहा है ग्रामिनों का बताना है कि बागमाती नदी के जलेस्तर में बिर्धी की वज़े से पानी का आतिधिक दबाब था जिसके वज़े से सरक तूट गया पानी बरही रहा है कि यह त्था पंचाज का वाड नमर 10 और यह त्था पंचाज और पंचाज तो उस रास्ता को जूरता है यह दोनों डिस्टिक को भी जूरता है यह रोड मुजबफ़पूर के अंतिम सिमान से समस्तिपूर जाती है मुझे दरभांगा जाती है दरभांगा में मेडिकल बहुत बरह है वहां बीमार जितना लोग परते हैं दाइडेक्ट दरभांगा भागते है लोगों का बताना है कि सरक तूटने के बाद से उत्तर दिशा की तरब से दशिन दिशा के इलाकों में बागमती नदी का पानी तेजी से फैलता जा रहा है मामले की ततकाल जानकारी बंदरा के अंचला धिकारी तथा परखंड विकास पदा धिकारी को ग्रामिनों के द्वारा दी गई है और आबस्से कारवाई करने की मांगी गई है सरक तूटने की वज़त से हंथा पंचात का समस्तिपूर अबम दर्भंगा जिला छित्र के परोसी गाउं से सरक संपर्क बाधित हो गया है